अब आपको बता दे कि मुख्या मंत्री डॉक्टर मोहन यादाबाज रियाना दौरे पर रहने वाले हैं हरियाना में करेंगे चुनावी प्रचार पार्टी प्रतियाश्यों के समर्थन में करेंगे रोड शो दोपहर 12 बचकर 10 मिनिट का वो समय रहेगा जब हरियाना जिरा जजजर के मातन हिल में रोड शो करेंगे एक बचकर 45 मेनिट पर भिवानी के ग्राम लोहानी तो शाम में रोड शो उनका रहने वाला है और इस लिस्ट में वो शामिल हुए है क्योंकि उनकी लोग प्रियता जिस तरह से बढ़ती हुई नजर आ रही है पार्टी प्रतियाश्यों के समर्थन में आज रोड शो के लिए उतरेंगे सीयम मोहन यादव हरियाना दौरे पर रहने वाले हैं और अब अगर 10 मोहन यादव के लिए मैदान में उतारा गया है बेहत महत्वपून हो जाता है जिस तरह से उनकी चवी है और साथी उस चवी के साथ-साथ कितना प्रभाफशाली होगा उनका ये दौरा इन चुनावों में ये देखना भी बेहत दल्चस्प भूमाना जा रहा है आज सीयम मोहन यादफ का हरियारा दौरा है जियादा जानकारी के साथ से योगी राकेश हमारे साथ जुड़ चुके है सीधा रुक राकेश का करेंगे और जानेंगे कि किन माइनों में सीयम मोहन यादफ का हरियारा दौरा जो है आज का खास रहने वाला है अधिया बात करें मद्प्रदिश के मुक्पंति डौक्टर मोहन यादब अलग अलग इलाकों में चुनावी शेतरों में दौरे पर हैं इस से पहले भी रुड़ाना के दौरे कर चुके हैं रुड़ाना में उन्होंने रोडसों भी की हैं सभाए किये हैं और जम्मू कश्मीर पर भी सीम डॉक्टर मुहाने आदम ने बीज़ीपी प्रत्याशियों के पक्षों में परजार किया था आज हर्याना दौरे की बात करें तो सीम के अलग-अलग विधानसवाओं में दो रोडसों रहेंगे और हम पहले रोडसों की बात करें तो कुछी देर में सीम चुकी हर्याना पहुंच चुके हैं कुछ देर बाद रोडसों उनको शुरू होगा और जिस तरह से बीज़ीपी ने प्लानिंग की है कि किस नेता का कहां पर सबसे अधिक प्रभाब हो सकता है उसी हिसाब से प्रचार की जिम्बेदारी सौपी गई है तो हर्याना के दौरे पर एक बार फिर सीम डॉक्टर मुहान यादव हैं और दो रोडसों करेंगे रोडसों के जरिये बीज़ीपी प्रत्याशी के पक्षमें माहौल बनाएंगे और खास बात आज जो देखना होगा कि रोडसों के दौरान जब सीम डॉक्टर मुहान यादव प्रचार करेंगे जब वो अपना संबोधन देंगे तो उन में किन वातों का जिक्र होता है इस पर सभी की नज़र टीकी हुई है बहुत बहुत शुक्रिया आपका राकेश तमाम जानकारी साजा करने के लिए बिल्कुल सही का आपने कि अपने संबोधन में वो क्या कुछ कहते हैं इस पर सभी की नज़र